Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, आज मैं khelo India karykram के बारे में डिटेल में बता रही हूँ। इसके अंतर्गत जितनी भी आपके डाउट्स होंगे सभी क्लियर हो जाएंगे। वीडियो को पूरा देखिएगा। 2023-24 में जो Khelo India game हुआ है उसमें जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है उसको भी मैं इसमें इंक्लूड की हूँ, तो बस वीडियो पूरा देखिएगा। इससे क्वेश्चन हर बार आते हैं आपके Uttrakhand_LT_grade में ए सिलेबस के शारीरिक शिक्षा की इतिहास के अंतर्गत है, तो उसको इसलिए मैंने आपको वादा किया हुआ है कि मैं मेन मेन पॉइंट को ज़रूर मैं आपको करा दूंगी। तो मैं Khelo India karykram जैसे कि आप सिलेबस में जाके देखिए, पार्ट वन में जो Physical Education का आठ नौ पार्ट है उसमें से पार्ट वन में आप देखेंगे लास्ट में Khelo India karykram है एंड फिट इंडिया है। तो मैं Khelo India karykram लेकर आई हूँ एंड Physical Education के जितने भी कंपटीशन एग्जाम हैं सबके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जैसे कि टी आई टू में यह पूछा ही था Khelo India karykram कब शुरू किया गया। तो जितने भी डाउट्स हैं और जो वर्तमान में जो हुआ है 2024 में उसको भी इसी वीडियो में इंक्लूड की हूँ। सभी क्वेश्चंस का जवाब आपको मिल जाएगा, तो बस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए। तो चलते हैं दोस्तों, Khelo India karykram जो है इसकी शुरुआत 2017-18 में हुआ और Khelo India स्कूल गेम के नाम से, ठीक है। Khelo India karykram का शुरुआत जो है Khelo India स्कूल गेम के नाम से हुआ। 2019 में नाम बदलकर Khelo India youth game रखा गया। एंड दोस्तों, भारत सरकार के युवा मामले एवं खेल मंत्रालय ने इसको शुरू किया। किसके अंतर्गत आता है यह Khelo India karykram? भारत सरकार के युवा मामले एवं खेल मंत्रालय, ठीक है। और उस समय राज्यवर्धन सिंह राठौर के द्वारा शुरू किया गया। उस समय राज्यवर्धन सिंह राठौर जो है केंद्र में मंत्री थे। जैसे कि इन्होंने रजत पदक पाया हुआ था 2004 में शूटिंग में, उसको भी आपको याद होगा। एंड जो है इसका मुख्यालय जो है दोस्तों, Khelo India karykram का मुख्यालय जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम नई दिल्ली है। Khelo India karykram का लक्ष्य क्या है दोस्तों? इसका लक्ष्य है कि भारत में संस्कृति, भारत में खेल संस्कृति को बढ़ावा देना और जमीनी स्तर पर खेल प्रतिभाओं को पहचान दिलाना, ठीक है। जितने भी खेल प्रतिभाएं हैं उनको बढ़ावा देना और जो छोटे स्तर पे खेल प्रतिभाएं हैं उनको बढ़ावा देना, उनको आगे ले जाना ही इसका लक्ष्य है। और इसका उद्देश्य है कि जो भी कमजोर वर्ग हैं और इसके लिए प्रतिभाशाली हैं, प्रतिभाशाली बच्चों को आठ वर्ष के लिए एक हज़ार एथलीट को पाँच लाख स्कॉलरशिप के रूप में देना, ठीक है। तो यहाँ पे इस पॉइंट को याद रखिएगा। एंड दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि Khelo India karykram जो है वह तीन योजनाओं को मर्ज करके बनाया गया। कितने योजनाओं को? तीन योजनाओं को मर्ज करके Khelo India karykram बनाया गया है। और तीन योजनाएं हैं कौन कौन? ये तीन योजनाएं हैं। प्रथम है राजीव गांधी खेल अभियान, जिसे शॉर्ट में हम आर जी के ए कह सकते हैं। इसकी, इसको जो है पहले पी वाई के ए, पाई का यहाँ पी टी नहीं होगा दोस्तों, यहाँ वाई होगा, ठीक है, यहाँ वाई होगा, ठीक। पहले इसको राजीव गांधी खेल अभियान आर जी के ए को पाइका पंचायत युवा खेल अभियान के नाम से जाना जाता था। और राजीव गांधी खेल अभियान की शुरुआत 21 फरवरी 2014 से हुआ है। एंड दूसरा मर्ज किया गया है, इन तीनों को मर्ज करके दूसरा है urban sports infrastructure scheme U S I S, यानी शहरी खेल और अवसंरचना योजना, जिसकी शुरुआत 2010-11 को एक बार और दूसरा बार रन हुआ 2015-16 में। एंड तीसरा है national sports talent search scheme N S T S S, राष्ट्रीय खेल प्रतिभा खोज योजना, जिसकी शुरुआत उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर में शुरू हुआ। ये भी क्वेश्चन पूछता है कि राष्ट्रीय खेल प्रतिभा खोज कब योजना लाया गया, तो उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर में। तो इन तीनों को मर्ज करके Khelo India karykram बनाया गया है। याद रखिए, राजीव गांधी खेल अभियान एंड शहरी खेल और अवसंरचना योजना एंड राष्ट्रीय खेल प्रतिभा खोज योजना, तीनों को मिला करके जो है Khelo India karykram को बनाया गया है, तीनों को मर्ज करके। अब वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट पर आते हैं कि Khelo India karykram में बारह क्षेत्र आते हैं। कितने क्षेत्र आते हैं? बारह क्षेत्र। ये क्वेश्चन भी पूछा हुआ था आपके B P S C T I two में पूछा हुआ था, कब स्थापना हुआ एंड कितने क्षेत्र है, दोनों चीज़ें पूछा हुआ था दोस्तों। तो यहाँ पे देख सकते हैं Khelo India karykram में कुल बारह क्षेत्र आते हैं। ये क्षेत्र होते हैं आपके जैसे कि खेल के मैदान का विकास करना एंड सामुदायिक कोचिंग का विकास एंड राष्ट्रीय क्षेत्रीय और राज्य खेल शिक्षाविदों को सहायता देना एंड चौथा है स्कूल, स्कूली बच्चों की शारीरिक फिटनेस को बढ़ाना, पांचवा है विकलांग लोगों के बीच खेलों को बढ़ावा देना, छठा है महिलाओं के लिए खेल एंड सातवां है राज्य स्तरीय खेलों की Khelo India केंद्र, आठवां है वार्षिक खेलकूद प्रतियोगिता, नौवां है शांति और विकास के लिए खेल, दसवां है प्रतिभा खोज का विकास एंड ग्यारहवां है खेल और अवसंरचना का उपयोग एवं निर्माण अथवा उन्नयन, और बारहवां है ग्रामीण और स्वदेशी या जनजाति खेलों को बढ़ावा देना। ये पांच कार्य क्षेत्र आते हैं Khelo India karykram के अंतर्गत।
ये रहा Khelo India karykram के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपके एग्जाम्स में हंड्रेड परसेंट पूछे जाते हैं। और अब बात आता है दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट की Khelo India karykram के अंतर्गत चार गेम्स आयोजित किए जाते हैं। तो यहाँ पे चार होगा अंतर्गत चार गेम्स आयोजित किए जाते हैं। ये चार गेम्स कौन कौन से हैं दोस्तों? ये चार गेम्स हैं Khelo India youth game, Khelo India university game, Khelo India winter game and Khelo India para game. इसमें से जो Khelo India youth game है दोस्तों, khelo India youth game जो है आपका, khelo India youth game के अंतर्गत दोस्तों जो है Khelo India youth game और Khelo India university game, Khelo India winter game, Khelo India para game, ये चारों जो है Khelo India karykram के अंतर्गत चार गेम आयोजित किए जाते हैं, जिसमें से Khelo India youth game ज़्यादा पूछा जाता है। तो Khelo India youth game जिसकी शुरुआत 2018 में खेलो इंडिया स्कूल गेम के नाम से की गई थी और 2018 में कहाँ आयोजित हुआ था? नई दिल्ली में। ठीक है, तो या, याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ सकता है कि Khelo India karykram की शुरुआत, Khelo India youth game की शुरुआत 2018 में हुआ था, किसके नाम से हुआ था? Khelo India स्कूल गेम के नाम से। कहाँ पे हुआ था 2018 में? नई दिल्ली में। लेकिन 2019 में जब दूसरा संस्करण हुआ Khelo India youth game का, तो इसको Khelo India स्कूल गेम का नाम बदल करके Khelo India youth game रखा गया, जो दूसरा संस्करण पुणे महाराष्ट्र में आयोजित किया गया। ठीक है दोस्तों, एंड दूसरा है आपका Khelo India University game. दूसरा क्या है? दूसरा है Khelo India university game. Khelo India university game की शुरुआत 2020 उड़ीसा के भुवनेश्वर में हुआ। तीसरा है Khelo India winter game, जिसकी शुरुआत 2020 में लेह गुलबर्गा में हुआ। चौथा है Khelo India para game, जिसकी शुरुआत 2023 नई दिल्ली में हुआ। तो ये चारों चीज़ें याद रखिएगा। एंड आगे है दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, जिसमें से हम चारों में से सिर्फ डिटेल में हम बताएंगे Khelo India youth game के बारे में। यहाँ पे हम Khelo India youth game के बारे में डिटेल में बताते हैं। जो Khelo India youth game है, इसकी शुरुआत 2018 में नई दिल्ली में हुआ Khelo India स्कूल गेम के नाम से, और 2019 में इसका नाम बदल करके Khelo India youth game रखा गया। याद रखिएगा, इसका मुख्यालय जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम नई दिल्ली में है। दोस्तों ये जो है दो श्रेणियों में आयोजित किया जाता है। ठीक है, दो श्रेणियों में आयोजित किया जाता है, जिसमें से सत्रह वर्ष से कम उम्र के स्कूली छात्र एंड इक्कीस वर्ष से कम उम्र के कॉलेज छात्र सम्मिलित होते हैं, जिसमें से महाराष्ट्र और हरियाणा को छोड़कर किसी ने अभी तक Khelo India youth game का खिताब नहीं जीता है। याद रखिएगा अभी तक में, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभी तक छः संस्करण हुए हैं दोस्तों। छठा संस्करण 2024 में हुआ है एंड तमिलनाडु के चार शहरों में, और विजेता है महाराष्ट्र। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो Khelo India youth game की पूरी सूची यहाँ पे देख सकते हैं, पांच संस्करण, छठा संस्करण 2024 में है। तो पहला संस्करण आपका देख सकते हैं हुआ था 2018 में नई दिल्ली में, जिसमें आपका पहला स्थान हरियाणा का, दूसरा महाराष्ट्र का, तीसरा दिल्ली का था। दूसरा संस्करण हुआ 2019 में पुणे महाराष्ट्र में, उसमें पहला स्थान महाराष्ट्र का, दूसरा हरियाणा का, तीसरा दिल्ली का। तीसरा संस्करण हुआ 2020 में गुवाहाटी असम में, जिसमें महाराष्ट्र पहला स्थान पर, हरियाणा दूसरे स्थान पर और दिल्ली तीसरे स्थान पर। चौथा संस्करण पंचकुला हरियाणा में 2022 में हुआ, जिसमें हरियाणा प्रथम स्थान पर, महाराष्ट्र दूसरे और कर्नाटक तीसरे स्थान पर। पांचवा संस्करण हुआ 2022-23 में भोपाल मध्य प्रदेश में, जिसमें महाराष्ट्र प्रथम स्थान पर, हरियाणा मध्य प्रदेश दूसरा तीसरा स्थान पर। तो देख सकते हैं पांचों संस्करण में 2018 और 2021-22 केवल हरियाणा जीता है। उसके अलावा 2019 एंड 2020 एंड 2022 और 2024 इन चार बार जीत चुका आपका महाराष्ट्र। ठीक है, तो ये महाराष्ट्र जो है 2024 में चौथा बार जीता हुआ है। ठीक है, तो देखते हैं आप 2024 छठा संस्करण के बारे में। तो छठा संस्करण जो है 2024 में हुआ है, कहाँ आयोजित हुआ है? इसका आयोजन 19 जनवरी से 31 जनवरी 2024 तक तमिलनाडु के चार शहरों में चेन्नई, त्रिची, मदुरई और कोयम्बटूर में हुआ है। इसका शुभंकर है दोस्तों मीरा मंगाई रानी वेलु नाचिया और कुल 26 गेम इसमें शामिल हुए हैं। एंड इसके टाइटल स्पॉन्सर है 2024 का sports for all S F A. And 2024 में पदक तालिका में महाराष्ट्र जो है वो प्रथम स्थान पे है, तमिलनाडु द्वितीय और हरियाणा तृतीय स्थान पे। महाराष्ट्र जो है वह आपका संतावन स्वर्ण, अड़तालीस रजत, तिरपन कांस्य पदक, यानी कुल एक सौ अंठावन पदक प्राप्त किया है प्रथम स्थान। एंड दूसरा स्थान पे है तमिलनाडु जो अड़तीस स्वर्ण, इक्कीस रजत, उनतालीस कांस्य पदक, अंठानवे कुल पदक प्राप्त किया है जो दूसरे स्थान पे है। हरियाणा जो है पैंतीस स्वर्ण, बाईस रजत, छियालीस कांस्य पदक, कुल 103 पदक प्राप्त किया है जो तीसरे स्थान पे है। दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि जो है तमिलनाडु कुल अंठानवे पदक प्राप्त किया है और हरियाणा 103 पदक, फिर भी तमिलनाडु दूसरे स्थान पर क्यों है? दोस्तों जो ज़्यादा स्वर्ण पदक प्राप्त करता है उसके आधार पर प्रथम, द्वितीय, तृतीय स्थान दिया जाता है। महत्वपूर्ण बिंदु यह है कि khelo India youth game 2024 में प्रथम बार नई खेल स्क्वैश को शामिल किया गया है। वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा, ठीक है। एंड दूसरा पॉइंट है कि khelo India youth game 2024 में प्रथम बार प्रदर्शन खेल के रूप में प्रदर्शित किया गया सिलंबम खेल को, ठीक है। तो ये था Khelo India karykram के अंतर्गत जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट आते हैं सभी चीज़ों को मैंने आपको बता दिया है। इससे बाहर कोई भी एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा, देख लीजिएगा। एंड इसको बस अच्छे से नोट नोट डाउन कर लीजिए और अच्छे से याद कर लीजिए। I hope कि दो तीन बार आप वीडियो देखेंगे आपको खुद ब खुद सब याद हो जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट पॉइंट के साथ नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।